आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में जीव विज्ञान के सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को बहुत ही आसान तरीके से बताया गया है। इसमें बायोलॉजी के सामान्य ज्ञान के जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में आ चुके हैं, केवल वही बताए जा रहे हैं। और इसके साथ साथ जो विद्यार्थी यूपीपी या आरओ एआरओ री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए यह वीडियो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसमें से अधिकतर टॉपिक वे एग्जाम में पाएंगे। तो यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि इस तरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक आप पाते रहें। तो आइए बिना रुके हम इसे शुरू करते हैं। पहला आपका प्रश्न है, पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए रहते हैं। पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए रहते हैं तना, टहनी, रंध्र या तना। तो सही आपका उत्तर होगा रंध्र। अगला आपका प्रश्न है, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? कूटपाद, कोशिका मुंह, सीलिया या गुदादार। तो सही आपका उत्तर होगा कूटपाद। अगला है, जीव विज्ञान शब्द का जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? अरस्तु ने, पुरकिंजे ने, वानमाल ने, लैमार्क एवं ट्रेविरेनस ने। तो सही आपका उत्तर होगा अरस्तु ने। अरस्तु ने ही सर्वप्रथम जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किया था। अगला आपका प्रश्न है, मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन्स का स्राव होता है? मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन्स का स्राव होता है? एस्ट्रोजन, रिलैक्सिन, प्रोजेस्टेरॉन या सभी कथन सत्य हैं। तो चौथे का सही आपका उत्तर होगा रिलैक्सिन। अगला है, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? पुर्तगाली, फ्रेंच, लैटिन या ग्रीक। तो सही आपका उत्तर होगा ग्रीक भाषा। सूक्ष्म जीव मिलते हैं, सूक्ष्म जीव मिलते हैं रेतली मिट्टी में, दलदल भूमि में, लवण युक्त पानी में या इन सभी में। छठवें प्रश्न का सही आपका उत्तर होगा इन सभी में, यानी जो सूक्ष्म जीव होते हैं वह प्रत्येक स्थान पर पाए जाते हैं। अगला आपका प्रश्न है, मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या है? मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या है? क्लोम, ट्रेकिया, नाक या फेफड़ा? तो सही आपका उत्तर होगा फेफड़ा। अगला है, द्विनाम पद्धति के प्रतिपालक हैं। द्विनाम पद्धति के प्रतिपालक हैं हिप्पोक्रेटस, लीनियस, थियोफ्रेस्टस या डार्विन। तो सही उत्तर आपका होगा आठवें प्रश्न का लीनियस। अगला आपका प्रश्न है, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? पारिस्थितिकी, कारिकी, अनुवांशिकी या वर्गीक? तो सही आपका उत्तर होगा पारिस्थितिकी के अंतर्गत, जिसे अंग्रेजी में इकोलॉजी कहा जाता है। अगला आपका प्रश्न है, निम्न में से कौन सी बीमारी, निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? निमोनिया, टीबी, निमोनिया या ये सभी, यानी बी और सी दोनों। तो सही आपका उत्तर होगा दसवें प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी, यानी निमोनिया और टीबी दोनों ही श्वसन तंत्र से संबंधित हैं। अगला है, वायुमंडल में सामान्यतया कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है, यानी कितने परसेंट पाया जाता है? Seventy eight, twenty one, four अथवा zero point zero three percent. Carbon dioxide वायुमंडल में कितना पाया जाता है? तो आपका सही उत्तर होगा zero point zero three percent वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस पाई जाती है। सबसे अधिक यदि पूछता है तो आप जानते हैं नाइट्रोजन है, उसके बाद ऑक्सीजन, उसके बाद अन्य गैसें। अगला है, खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप से कौन सा है? प्रोटीन, सुक्रोज, स्टार्च या ग्लूकोज? तो सही आपका उत्तर होगा सुक्रोज। अगला है, निम्न में से किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? निम्न में से किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? जड़, स्टोमाटा, हरित लवण या पत्ती? प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, जड़। अगला, मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है। मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है cerebellum, hypothalamus, cerebrum, spinal cord. तो सही उत्तर होगा आपका सेरिब्रम जो है यह बुद्धि और चतुराई का केंद्र है।
मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन्स का स्राव होता है? एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, रिलैक्सिन या सभी कथन सत्य हैं? तो सही आपका उत्तर होगा relaxin. Very very important question है सब। अगला है वनस्पति संवर्धन। वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा को कहते हैं फ्लोरिकल्चर, एग्रीकल्चर, हार्टिकल्चर या ओलेरीकल्चर। सोलहवें प्रश्न को ध्यान से समझिए। वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा को कहते हैं, तो सही आपका उत्तर होगा हार्टिकल्चर। अगला है छाया में पनपने वाले पौधों को क्या कहते हैं? छाया में पनपने वाले पौधों को क्या कहते हैं? हेलियोफाइटस, थियोफाइटस, सियोकाइटस या इनमें से कोई नहीं। तो सही आपका उत्तर होगा सियोकाइटस। अगला है शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? लार ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, यकृत ग्रंथि या अमाशय? तो सही आपका उत्तर होगा यकृत। अगला आपका प्रश्न है निम्न में कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? इस प्रश्न को हम लोग पढ़े थे, ऑप्शन नंबर डी सही था। अगला आपका प्रश्न है विषाणु वृद्धि करता है। विषाणु वृद्धि करता है पानी में, मृत शरीर में, चीनी के विलयन में या जीवित कोशिकाओं में। बीसवें प्रश्न का सही आपका उत्तर होगा पानी में या तेजी से वृद्धि करता है। अगला है निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? पेप्सिन, ट्रिप्सिन, टाइलिन या काइमोट्रिप्सिन। इक्कीसवें प्रश्न को ध्यान से समझिए, कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा, टाइलिन। अगला आपका प्रश्न है शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? इस प्रश्न को भी अभी आप लोग पढ़े हैं, यकृत आपका सही उत्तर होगा। अगला है ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? सुक्रोज का, वसाम्ल का, ग्लूकोज का या अमीनो अम्ल का? तो सही आपका उत्तर होगा ग्लूकोज का। अगला प्रश्न है फेफड़ा का आकार होता है। फेफड़ा का आकार होता है अंडाकार, शंक्वाकार, बेलनाकार या गोलाकार? तो सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी शंक्वाकार। अगला प्रश्न है ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन है हार्मोन, एंजाइम, कार्बोहाइड्रेट या वसा। तो सही आपका उत्तर होगा option number B enzyme. Oxygen एक एंजाइम है। अगला है, छाया में पनपने वाले पौधों को कहते हैं। इस प्रश्न को अभी हम लोग पढ़े हैं, सियोकाइटस इसका सही उत्तर है। तो इसमें केवल वही प्रश्न थे जो बार-बार एग्जाम में पूछे गए थे और इसमें कुछ प्रश्न आपके बार-बार आ भी गए हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपकी तैयारी जितने भी आपके विषय से प्रश्न आते हैं सामान्य ज्ञान से, उन सभी प्रश्नों की तैयारी इस चैनल पर करवाई जा रही है। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।